नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल अंजलि न्यूज़ कॉर्नर में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। मोहब्बत भी शराब के नशे जैसी है दोस्तों, करें तो मर जाएं और छोड़ें तो किधर जाएं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वक्त कम है, जितना दम है लगा दो। कुछ लोगों को मैं जगाती हूँ और कुछ लोगों को तुम जगा दो। लाइफ में कुछ खोना पड़े तो ये दो लाइंस जरूर याद रखना। पहला, जो खोया है उसका गम नहीं, और दूसरा, जो पाया है वो भी किसी से कम नहीं। स्वार्थ से रिश्ते बनाने की कितनी भी कोशिश करो, रिश्ते बनेंगे नहीं, और प्यार से बने रिश्ते तोड़ने की कितनी भी कोशिश करो, रिश्ते टूटेंगे नहीं। तुम सच बोल के किसी का दिल तोड़ देना, मगर झूठ बोल के किसी को खुशी मत देना। दोस्त और दुश्मन को कभी विश्वास दिलाने की जरूरत नहीं होती, क्योंकि दुश्मन कभी यकीन नहीं करेगा और दोस्त और दोस्त कभी शक नहीं करेगा। तेरी किस्मत का लिखा तेरे से कोई ले नहीं सकता, अगर उसकी मेहर हो तो तुझे वो भी मिल जाएगा जो तेरा हो नहीं सकता। जिंदगी में बार बार सहारा नहीं मिलता, बार बार कोई प्यार से प्यारा नहीं मिलता। है जो पास उसे संभल के रखना, खो कर वो फिर कभी दोबारा नहीं मिलता। इसलिए आपके पास जो कुछ भी है उसके लिए भगवान का हर पल हमेशा शुक्रिया अदा करें। आत्मविश्वास के साथ आप आसमान चूम सकते हैं और आत्मविश्वास के बिना मामूली सी उपलब्धियां भी आपकी पकड़ से परे हैं। पहले खुद से कहो कि तुम क्या बनोगे और फिर वो करो जो तुम्हें करना है। जीवन में अनुभवों से सीखकर खुद को बदलने की जरूरत होती है। अगर हम बदलना बंद कर देते हैं तो एक ही जगह रुक जाते हैं। जो बदलते हैं वही आगे बढ़ते हैं। इसलिए आप भी हमेशा वक्त के साथ बदलना सीखिए ताकि आप हमेशा लेटेस्ट बने रहें।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग रहने वाला है आज का गुलाबी यानी कि पिंक, और लकी नंबर रहने वाला है आज के लिए नंबर छः। तो आज प्रोफेशनल रूप से आपकी उन्नति का रास्ता खुल जाएगा। प्रमोशन के भी योग नजर आ रहे हैं। बिजनेस में जिस टेंडर या प्रोजेक्ट का कुछ समय से आप इंतजार कर रहे थे वो आपको मिलने वाला है। किसी भी बात की जल्दबाजी मत करें। पूजा पाठ आपके लिए बहुत ही फायदेमंद रहेगा। नए लोगों से मेल जोल बढ़ेगा, जिससे कि आपके जीवन में एक नयापन और प्रगति के नए रास्ते खुलते चले जाएंगे। अपने मन में स्थिरता और संयम आपको बनाकर रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोफेशनल वातावरण में उस स्पेशल व्यक्ति से आज आपकी मुलाकात हो सकती है जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है।
आज बाहर की गतिविधियों पर अपना ध्यान जो है ज़्यादा फोकस कीजिएगा और हाँ, पूरी प्लानिंग के साथ आज अपने कार्य को कंप्लीट करें। आपको अपने प्रयत्नों में सफलता प्राप्त हो जाएगी और आय के साधन भी आपके काफ़ी मजबूत बनने शुरू हो जाएंगे। कभी-कभी आपकी लापरवाही की वजह से कुछ उपलब्धियां हाथ से निकल सकती हैं, जिसकी वजह से स्वभाव में जो है अकारण ही गुस्सा, चिड़चिड़ापन ये सब आ सकता है। अपना जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है उसको बनाकर रखिए और अपनी ऊर्जा को फिजूल में ज़ाया मत कीजिए। अपनी ऊर्जा को गुस्से की बजाय आपको जो है अच्छे कामों में लगाना चाहिए। साथ ही में आज अपना स्वभाव भी थोड़ा अड़ियल मत रखिएगा। भविष्य के लिए आज कोई प्लानिंग ना बनाएं, नहीं तो बाद में फेरबदल करनी पड़ सकती है। अगर आप प्लानिंग बनाना चाहते हैं तो आज के लिए बनाइएगा। पुरानी गलतियों के कारण परेशानी भी हो सकती है। किसी की बात को आप दिल पर ले सकते हैं, अरे दिल पर मत लीजिएगा, वरना बिना कारण के ही आप जो है परेशानी में हो सकते हैं। इससे आपकी ही हानि है। इससे ना केवल आपके रिश्तों पर असर पड़ेगा बल्कि आपकी सेहत पर भी खराब असर पड़ने वाला है। तो आपको फिजूल की जो है टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्रॉपर्टी से रिलेटेड किसी प्रकार का कार्य करने के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया कहा जा सकता है। घर के रखरखाव से रिलेटेड शॉपिंग हो सकती है, घर का साजो सामान की शॉपिंग कर सकते हैं। आजकल आप अपनी दिनचर्या में जो बदलाव ला रहे हैं उससे आपके स्वास्थ्य और पर्सनालिटी में बहुत ही ज़्यादा सुधार आ सकता है। स्टूडेंट्स का ध्यान अपनी पढ़ाई पर फोकस नहीं रह पाएगा, जिसकी वजह से दिक्कतें आएंगी। पुरानी नेगेटिव बात दोबारा उठने से नज़दीकी रिश्तेदारों में जो है संबंध वो खराब हो सकते हैं। ऐसी आशंका बन रही है। सितारे कहते हैं कि आपको जो है सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि कर्म प्रधान होता है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर की। तो बिजनेस और करियर आज आपके लिए कहता है कि कार्यक्षेत्र में जहां आप काम करते हैं आज किसी इंपॉर्टेंट फैसले को लेने में दिक्कतें आ सकती हैं। बेहतर तो यही होगा किसी अनुभवी की व्यक्ति की सलाह लीजिए या फिर अपने बॉस की। सरकारी जो लोग काम करते हैं उनकी आज काफ़ी ओवर टाइम करना पड़ सकता है, जिसके लिए आपको जो शरीर पर थकान महसूस हो सकती है और आपकी बदन दर्द भी हो सकता है। इसके बाद जो है आपको भरपूर मात्रा में आराम लेना होगा। परिस्थिति प्रतिकूल तो हो सकती है आज, लेकिन अपना संयम खोए नहीं बल्कि बनाकर रखिए। अपने आप को परिस्थितियों के अनुसार ढाल लीजिए। कार्यक्षेत्र में सहयोगी और कर्मचारी पर ज़्यादा विश्वास मत कीजिएगा। कोई भी फैसला उनके आप बातों में आकर तो मत लीजिए, क्योंकि किसी अन्य की सलाह आपके लिए नुकसान हो सकती है। बेहतर यही होगा कि बॉस की सलाह लें, वो आपके लिए ज़्यादा हितकारी है। नौकरी पेशा व्यक्तियों के ऊपर आज कार्यभार की ज़्यादा अधिकता नजर आ रही है। अगर कोई व्यवसाय करना चाहता है तो उसके लिए मेहनत भी करनी पड़ेगी, लेकिन फल अच्छा मिलेगा और जल्दी ही आपको मिलेगा। बस आपको सही समय का इंतज़ार करना है, क्योंकि सब्र का फल हमेशा मीठा ही होता है।
साथ में जो लोग लकड़ी के व्यापारी हैं या फिर लोहे का जिनका काम है, उनको काफ़ी मात्रा में बहुत ही अच्छी अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिल सकता है और इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के कामों में भी काफ़ी अच्छा मुनाफा देखने को मिल रहा है आज। सितारे कहते हैं कि बस डील जो है फाइनल करें तो सोच समझ कर कीजिएगा। अगर आप एडवांस में ले लेते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, अपने आप को सिक्योर महसूस कर पाएंगे। तो बिजनेस और करियर के बाद चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ में आज आपके कार्यों में जीवन साथी का सहयोग भरपूर मिलता रहेगा, लाभदायक सिद्ध हो सकता है। आपके संबंधों में मधुरता नजर आएगी आज के दिन। प्रियजनों के साथ अच्छा समय बिताने को मिल सकता है। आज किसी नए रिश्ते की शुरुआत भी कर सकते हैं, बस आपको थोड़ा सा संभल कर भी रहना चाहिए। प्रियजन के साथ किसी बात का तनाव हो सकता है। आज जो है अपने साथी के साथ फ़ोन पर थोड़े आप गुस्से वाले स्वभाव वाले हो सकते हैं, किसी बात पर नाराज़ हो सकते हैं, जिससे कि जो है आप दोनों में थोड़ी दूरियां पैदा हो सकती हैं। लेकिन दिन के चलते शाम तक आपका जो है जो रवैया ठीक ठाक हो जाएगा और आपस में आपकी बननी फिर से शुरू हो जाएगी। अपने नज़रिए को बदलने की कोशिश कीजिए और समझिए कि आपका पार्टनर आपसे क्या कहने की कोशिश कर रहा है। प्रेम संबंधों में भावनात्मक रूप से आज थोड़े बहुत तनाव तो होगा ही, जैसा कि मैंने अभी कहा था, और अपने ईगो कंट्रोल में ज़रूर रखिएगा। तो ये थे लव लाइफ और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य कहता है कि कुछ तनाव, कुछ थकान आज हो सकता है, आलस भी हो सकता है। मेडिटेशन और योगा करने से आपको ज़्यादा फायदा मिलेगा। वायरल हो सकता है, कई लोगों को इन्फेक्शन हो सकती है। सावधान रहें, खाने पीने का ध्यान रखिए और वातावरण जो अभी चल रहा है उसको देखते हुए लापरवाही तो बिल्कुल भी मत बरतिएगा। नेगेटिव विचारों की वजह से आत्मबल में कमी आ सकती है, जिसका असर सेहत पर, काम पर आपका पड़ सकता है, तो इस पर आपको फोकस करना होगा। थोड़ी सी मेहनत से आप किसी पुराने रोग से जल्दी ही निजात हासिल कर सकते हैं, बस आपको मेहनत ज़रूर करनी है और थोड़ा सा परहेज़ और थोड़ा सा व्यायाम आपकी सेहत को कर देगा पहले जैसे बहुत ही आराम। तो चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है सूर्य को सुबह जल देना चाहिए और साथ में सूर्य चालीसा का पाठ करना बहुत ही फायदेमंद रहेगा। इसके साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ भी पढ़ सकते हैं और गायत्री मंत्र का पाठ करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।